हेलो गाइज, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने व्हाट्सएप के प्रोफाइल फ़ोटो में अपना फुल फ़ोटो को लगा सकते हो। तो गाइज, जैसे कि मेरे पास ये वाला फ़ोटो है जो कि फुल स्क्रीन है, तो अगर मैं इस फ़ोटो को व्हाट्सएप के प्रोफाइल फ़ोटो में लगाने जाऊं तो आप यहाँ देख सकते हो ये फ़ोटो पूरा नहीं लगेगा। या तो मैं इसका ऊपर का हिस्सा लगा सकता हूँ या फिर नीचे का हिस्सा लगा सकता हूँ। ये पूरा फ़ोटो को मैं यहाँ से अपने व्हाट्सएप के प्रोफाइल फ़ोटो में नहीं लगा सकता। तो गाइज, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप व्हाट्सएप के प्रोफाइल फ़ोटो में इस पूरे फ़ोटो को कैसे लगा सकते हो। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइज, व्हाट्सएप के प्रोफाइल फ़ोटो में पूरा फ़ोटो लगाने के लिए आपको एक ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा जिसका नाम है पिक्सल लैब। गाइज, आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना पड़ेगा, बस थोड़ा सा फ़ोटो को एडिट करना है जिससे आप व्हाट्सएप के प्रोफाइल फ़ोटो में पूरा फ़ोटो लगा पाओगे। तो गाइज, इस ऐप को डाउनलोड करने के लिए आपको अपने मोबाइल में प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। तो प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च बार पे क्लिक कर लेना है। तो सर्च बार पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे टाइप करना है पिक्सल लैब। इतना टाइप करके आपको सर्च कर लेना है। तो सर्च करते ही वो ऐप आपके सामने आ जाएगा। तो आप देख लो, ये वाला ऐप को डाउनलोड करना है। मैंने अपने मोबाइल में डाउनलोड कर रखा है, आप भी यहाँ से डाउनलोड करके ओपन कर लेना है। तो गाइस, जैसे ही आप इस ऐप को ओपन करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा दिखेगा। तो अब आपको क्या करना है, तो आपको यहाँ पे सबसे ऊपर राइट साइड में थ्री डॉट दिख जाएगा। तो आपको यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक कर लेना है। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऑप्शन आ जाएगा। तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिख जाएगा इमेज साइज। तो आपको इमेज साइज पे क्लिक कर लेना है। तो इमेज साइज पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा दिखेगा। तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिख जाएगा कस्टम। तो आपको कस्टम पे क्लिक कर लेना है। तो कस्टम पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऑप्शन आ जाएगा। तो आपको यहाँ पे प्रोफाइल पिक्चर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। तो प्रोफाइल पिक्चर वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद प्रोफाइल पिक्चर का जो साइज होता है वो साइज यहाँ पे आ जाएगा। तो आपको यहाँ पे ओके पे क्लिक कर लेना है। तो ओके पे क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पे सबसे ऊपर लेफ्ट साइड में प्लस का आइकन दिख जाएगा। तो आपको यहाँ पे प्लस वाले आइकन पे क्लिक कर लेना है। तो प्लस वाले आइकन पे क्लिक करने के बाद अब आपके सामने कुछ ऑप्शन आ जाएगा। तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिख जाएगा फ्रॉम गैलरी। तो आपको फ्रॉम गैलरी पे क्लिक कर लेना है। तो फ्रॉम गैलरी पे क्लिक करने के बाद अब आप अपने मोबाइल के गैलरी में आ जाओगे। तो आपको यहाँ से वो फोटो पे क्लिक कर लेना है जिसे आप व्हाट्सएप के प्रोफाइल फ़ोटो में लगाना चाहते हो। तो फोटो पे क्लिक करने के बाद अब आप यहाँ से चाहो तो इस फोटो को कट भी कर सकते हो। फिर आपको यहाँ पे सही के टिक पे क्लिक कर लेना है। तो सही के टिक पे क्लिक करने के बाद वो फोटो यहाँ पे आ जाएगा। तो आपको इस फोटो को यहाँ से पकड़ के इस बॉक्स के नीचे तक ले आना है। फिर आपको इस फोटो को यहाँ से पकड़ के इस साइड तक ले आना है। इस फोटो को इस बॉक्स में अच्छे से फिट कर लेना है। फिट करने के बाद आप चाहो तो इस फोटो पे कुछ लिख भी सकते हो। इस ऐप से आप बहुत कुछ एडिट कर सकते हो। तो मैं आपको इस वीडियो में सब कुछ नहीं बता सकता, नहीं तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। तो गाइज फोटो को इस बॉक्स में फिट करने के बाद आपको ऊपर में यहाँ पे क्लिक कर लेना है। तो क्लिक करने के बाद दो ऑप्शन आ जाएगा। तो आपको सेव एस इमेज पे क्लिक कर लेना है। तो सेव एस इमेज पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा दिखेगा। तो आपको यहाँ पे सेव टू गैलरी पे क्लिक कर लेना है। तो सेव टू गैलरी पे क्लिक करने के बाद वो फोटो आपके मोबाइल की गैलरी में सेव हो जाएगा। तो आप यहाँ देख सकते हो वो फोटो मेरे गैलरी में सेव हो गया है। तो अब मैं आपको व्हाट्सएप के प्रोफाइल फ़ोटो में ये फ़ोटो को लगा के दिखा देता हूँ। तो व्हाट्सएप को ओपन करने के बाद ऊपर थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, फिर सेटिंग पे क्लिक करेंगे, फिर प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे, फिर कैमरा वाले आइकन पे क्लिक करेंगे, फिर गैलरी पे क्लिक करेंगे, फिर हम उस फोटो पे क्लिक करेंगे जिसे हमने अभी एडिट किया था। तो फोटो पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ देख सकते हो वो फोटो इस बॉक्स में पूरा सेट हो गया है। तो अब इसे प्रोफाइल फोटो में लगाने के लिए नीचे डन पे क्लिक कर लेना है। तो डन पे क्लिक करने के बाद वो फोटो व्हाट्सएप के प्रोफाइल फोटो में लग जाएगा। तो आप यहाँ देख सकते हो वो फुल फोटो अब व्हाट्सएप के प्रोफाइल फोटो में लग चुका है। तो गाइज आप भी चाहो तो इसी तरह से अपना कोई भी फोटो को फुल फोटो अपने व्हाट्सएप के प्रोफाइल फोटो में लगा सकते हो। तो गाइज यही था व्हाट्सएप पे फुल डीपी लगाने का सिंपल सा प्रोसेस। तो गाइज वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।